ओके एक ऐसा sensitivity setting जिसको on करने के बाद आपका phone का sensitivity बढ़ जाएगा और high sensitivity होने के बाद वज़ाँ से easily headshot मार पाओ गए सभी phone में ये setting मौझूद है बस आपको इसे on करने की जरूरत है सबसे खास बात ये setting को यूज करना बिल्कुल safe है नहीं आपका ID ban होगा नहीं आपका कोई hack यूज कर रहे हो नहीं कोई कोई आपके साथ SKM होगा ये आपका phone का ही setting है इससे आपका कोई खत्रा नहीं है DPI यूज करने से भी बढ़िया है उससे भी तगड़ा इसे headshot आप मार पाऊगे चाहिए आपके पास फुराना वाला 1GB RAM का phone हो ये नए वाला 8GB RAM का phone हो ये setting से 1GB RAM वाला phone भी उतना ही तगड़ा headshot मार पाएगा कि जितना कि आप 8GB RAM वाले phone से headshot मार पाऊगे setting का नाम है pointer speed तो मैं आपको बता दू कि pointer speed को जब ज्यादा रखते हो तो spray gun से ज्यादा headshot लगते है light, MP40, UMP, SCAR इन सब gun से आपको ज्यादा headshot मार पाऊगे अगर इसको सबसे ज्यादा कम रखते हो तो आप shot gun से headshot मार पाऊगे तो अब सवाल ये उठता है कि हम इसे ज्यादा रखे या कम रखे आप देखो आप कौन सा gun यूज करते हो आपके उपर है कि आप सबसे ज्यादा जो gun यूज करते हो अगर spray gun ज्यादा यूज करते हो तो आप इसे full पे रखे अगर आप shot gun यूज करते हो तो बिल्कुल कम करके रखे तो आगर आप दोनों यूज करते हो तो इसको 50 पे यानि 50-50 करके रखे तो आपको दोनों gun से headshot लगने के chances बहुत ज्यादा रहेगी अब बात करते हैं कि pointer speed मिलेगी कहा आप अपने setting में जाओगे setting में जाने के बाद यहाँ पे search बार आपको नजर आएगा वहाँ पे search करोगे pointer speed pointer speed जैसे ही लिखोगे यहाँ पे देखो आगया है वहाँ पे आप click करोगे तो मैं सबसे ज्यादा यूज करता हूँ spray gun तो मैं इसको full लखूँगा तो जैसे कि मैंने आपको पहले ही बताया आपको choose करना है कि आप कितना पर रखना चाहते है अगर head shot आपको sword gun से मारना है यानि sword gun से खेलना है तो बिल्कुल कम रखना है अगर spray gun जादे use करते हो तो बिल्कुल high रखना है अगर आप दोनों use करते हो तो 50% रखना है इससे आपका sensitivity बढ़ जाएगा और अगर आप इससे को बिल्कुल कम कर देते हो तो जब भी head shot आप इस sword gun से मारते हो तो आपका pointer इस पिर जब वहाँ पे head के उपर enemy के जाएगा तो वहाँ पे lock हो जाएगा इसलिए आप बिल्कुल कम रखोगे तब ही जाके head shot आपके अपने हिसाब से रखना है देखो भाइस ये बस एक setting है अगर आपको खेलना नहीं आता तो आपको game पे मेहनत करने की ज़रूरात है ना कि अगर आपको खेलना नहीं आता तो ऐसे हैकरों के तरह head shot मारने लग जाओगे ये बस एक sensitivity है जो आपका phone का sensitivity high कर देती है और अगर आपको ये pointer speed अपने आपके phone में नहीं मिलता है तो आप google पे ये youtube पे जाके search कर सकते हो आप अपने mobile mobile जो mobile यूज करते हो mobile ढालोगे वहाँ पे लिखोगे कि pointer speed setting आप अपने mobile का नाम डाल दोगे वहाँ आपको फोजाएगा कि आपका ये कहाँ setting है तो ऐसे आप कर सकते हो